नमस्कार, सभी का अभिवादन। मैं डॉक्टर विकास कुमार। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के अंतर्गत सभी राजकीय विद्यालयों में Remidial क्लासेज आरंभ हो चुकी हैं। आज मैं आपसे चर्चा करूंगा कि Remidial क्लास के दौरान जो हमने प्री टेस्ट लिया है उसके मार्क्स हम एक सर्व Samagra Prabodhan App पर किस प्रकार अपलोड करेंगे। अपलोड कौन करेगा? अपलोड करेंगे या तो क्लास नोडल या सब्जेक्ट नोडल। सबसे पहले हमें कि ऐप पर जाकर ऐप को ओपन करने के बाद या क्लास नोडल या सब्जेक्ट नोडल जो भी मार्क्स अपलोड करने के लिए प्रिंसिपल सर द्वारा अधिकृत किए गए हैं वो अपनी लॉगिन आईडी पासवर्ड से ऐप पर अपनी लॉगिन अपनी आईडी को ओपन करेंगे। मैंने एक क्लास नोडल की तरह से एक अपने को लॉगिन किया है। लॉगिन करते के साथ ही हमारे एक सम्मानित साथी जो कि नोडल हैं आदरणीय संदीप कुमार कौशिक जी, उनकी मैंने क्लास को ओपन किया। मैं सबसे पहले क्या करना होगा, हमें एक क्लास नोडल को अपनी क्लास को सिलेक्ट करना होगा। मान लीजिए वो क्लास टेंथ के नोडल हैं तो क्लास टेंथ को मैं अधिकृत किया उनको उनको और क्लास टेंथ में जाकर सबसे पहले उन्हें क्या करना होगा, यहाँ पर अटेंडेंस लगानी होगी कि जो बच्चा आज उपस्थित है, देखिए आप हटा पा रहे हैं, लगा पा रहे हैं, तो अब क्योंकि प्री टेस्ट तो हमने सभी बच्चों का लिया है और सभी कॉलेज में लगभग सभी बच्चे उपस्थित भी रहते हैं, तो उनकी अटेंडेंस उन्हें लगानी पड़ेगी। नीचे सबमिट कर देंगे। अटेंडेंस लगाने के बाद आप जैसे ही ये जो थ्री डॉट हैं उन पर क्लिक करेंगे तो साइड में आ रहा है ऐड स्टूडेंट Remidial एक्टिविटी, तो Remidial एक्टिविटी पर आप क्लिक करेंगे। Remidial एक्टिविटी पर क्लिक करने के बाद आपको क्लास को चूज करना होगा। क्लास कक्षा का चयन करेंगे। मैंने क्लास टेंथ का चयन किया। क्लास टेंथ का चयन करने पर आ, सब्जेक्ट का चयन करना होगा। सब्जेक्ट मान लीजिए मैंने साइंस लिया और साइंस को लेने के बाद आप देखेंगे कि एक पूरा ही आपके सामने ओपन हो गया फेज टेस्ट पेपर, वो आप करा चुके हैं। अटेंडेंस आप पहले लगा चुके हैं। अगर आपने अटेंडेंस नहीं लगाई है तो पहले अटेंडेंस आपको लगानी होगी, क्योंकि बच्चे की अटेंडेंस लगाएंगे तभी तो उसके ऐड मार्क्स को ऐड कर पाएंगे। अब आप देखिए ऐड मार्क्स, अब आप जब ऐड मार्क्स करेंगे तो ये नाम आ गए हैं, आंचल, सोनू, ये फादर नेम साथ में आ रहे हैं, है ना, और साथ में प्लस का साइन है। जब आप प्लस के साइन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि बच्चे के सामने आएगा लिखा हुआ ऊपर Aanchal, maximum marks sixty, test date thirteen ten two thousand twenty two, और मार्क्स ऑब्टेंड, जो बच्चा मार्क्स ऑब्टेन करेगा, मान लिया बच्चे ने सिक्सटी में से थर्टी फाइव मार्क्स किए तो थर्टी फाइव, और अगर आपको लगता है कि ये मार्क्स कम हैं तो वो रीज़न भी देना पड़ेगा, reason for less marks. Reason for less marks जब खोलेंगे तो वो आया एब्सेंट था पहले क्लास में बच्चा, एनुअल था, वो स्वस्थ नहीं था, लेस नॉलेज अबाउट चैप्टर, उसका उसी सब्जेक्ट में बच्चा कमज़ोर है, वेल वीक मेमोरी है, स्लो इन लर्निंग है, तो उसमें आप विकल्प भी दे सकते हैं। अगर आपको दो तीन कारण लगते हैं बच्चे के पढ़ाई में स्लो होने के, वीक होने के, तो उसको दे सकते हैं, उसे सबमिट आप कर सकते हैं। जब वो आप सबमिट कर लेंगे उसको रीजन को, उसके बाद आप जा पाएंगे। एक है रीजन फॉर लेस मार्क्स का आपने दे दिया, फिर डिसेबिलिटी, क्या बच्चा दिव्यांग है, तब आप केवल इसमें से या ब्लाइंड बच्चा है, लो बच्चा है या विजन है, तो उनमें से किसी एक को आप सेलेक्ट कर पाएंगे और उसको भी आप सबमिट कर दें। यानी कहने का अर्थ यह है कि इस ऐप के द्वारा आप केवल उसे ब्लास्ट में उसे सबमिट कर देंगे तो इस प्रकार आप बच्चे की डिसेबिलिटी आप सबमिट कर पा रहे हैं, बच्चे के कमज़ोर होने का कारण आप सबमिट कर पा रहे हैं। एक ये आएगा कि पहले दो तीन दिन पहले अगर ऐप को आप देख रहे थे तो आप देख रहे थे कि मैक्सिमम मार्क्स की एक प्रॉब्लम आ रही थी, पर उस प्रॉब्लम को टेक्निकल टीम द्वारा सॉल्व कर दिया गया है। जैसे आप एसएसटी पे क्लिक करेंगे, आप देखेंगे कि एसएसटी के जो मैक्सिमम मार्क्स पहले ज़्यादा आकर शो हो रहे थे, आ, तो वो अब मार्क्स आपको ट्वेंटी ही शो होंगे। इसको आप इसमें आपको दिख जाएगा ये pre test SST maximum marks twenty, attendance पहले आपको लगानी होगी क्योंकि इसमें अटेंडेंस मैंने नहीं लगाई है, देखिएगा ये ब्लैंक है। जब ये अटेंडेंस लगा लेंगे आप तब क्या होगा, इस अटेंडेंस के बाद नीचे सबमिट का बटन आएगा, उसको आप सबमिट कर देंगे। ठीक, उसके बाद क्या होगा, अटेंडेंस नोडल लगाएंगे, जो स्कूल नोडल है वो भी लगा सकते हैं, है ना। ऐड मार्क्स करेंगे लास्ट में, और ऐड मार्क्स में चूंकि अभी मैंने उसे मार्क्स, ये देखिएगा जानबूझकर मैंने ऐसा किया, ऐड स्टूडेंट मार्क्स, इसमें अभी कोई स्टूडेंट ऐड नहीं हो रहा है क्योंकि उनकी हमने अटेंडेंस नहीं लगाई है, पहले अटेंडेंस को लगाना होगा। अब मैं आपको एक एंट्री करके दिखाता हूँ सब्जेक्ट नोडल की ओर से, क्योंकि ये क्लास नोडल की ओर से एंट्री थी। अब आप देखिए मैंने एक सब्जेक्ट नोडल का पासवर्ड डाला है, लॉगिन आईडी डाला है, जो उनका मोबाइल नंबर है दोनों, और उसको डाल को मैं डालकर मैं कंटिन्यू करता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद वही remedial activity course content three dots है ना, सेम थ्री डॉट्स पर क्लिक करूँगा, Remidial एक्टिविटी पर मैं क्लिक करूँगा, क्लास को चूज़ करके दिखाता हूँ, वही टेंथ क्लास लेता हूँ जो मैंने अभी नोडल की ओपन की थी। अब मैं सब्जेक्ट नोडल की ओपन कर रहा हूँ, सब्जेक्ट का चयन करता हूँ, उसी प्रकार साइंस का करता हूँ। और साइंस का करने के बाद अब हम देखेंगे कि सेम प्रोसेस होगा। अब आप देखिए क्योंकि अटेंडेंस हमने लगा दी थी, है ना, आप देखो अटेंडेंस ये भी लगा सकते हैं, ये सब लोग बार बार पूछ रहे थे अटेंडेंस कौन लगाएंगे, अटेंडेंस दोनों लगा पा रहे हैं। अब इसको जैसे ही मैं बैक जाऊंगा, मार्क्स ऐड मार्क्स करूंगा, तो यहाँ पर अब हम ऐड मार्क्स कर पाएंगे।
यानी अब ये देखिएगा मैक्स जब ऐड करेंगे यहाँ पर आंचल आया, मैक्स वही बच्ची खुलकर सामने आई है, marks obtained, reason for less marks, disability, यानी कि ये विकल्प ही मिट गया। अब बताइए आप राजकीय विद्यालयों में जो शिक्षकों की स्थिति है, इतने अच्छे योग्य शिक्षक हैं पर शिक्षकों की संख्या बहुत कम है। पहले बहुत एक सवाल उठता था कि क्या हम कौन नोडल बनेगा, कौन सब्जेक्ट नोडल बनेगा। अरे भाई, school nodal, subject nodal, class nodal, कहीं कहीं तो एक ही शिक्षक है तो तीनों का कार्य देख रहे हैं, बहुत मेहनत का कार्य है। तो इस प्रकार ये इस सब्जेक्ट नोडल भी कर पा रहे हैं और आप ये आप अपडेट कीजिए। Thank you, thank you so much.